ओके, अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये हमारे पास वीक 5 क्या क्लिप नंबर 5 है, which is basically dedicated to lab work. यहाँ पर हम uh, कुछ लैब के बारे में चीज़ें देखेंगे और uh, जो हमने प्रोग्राम्स हमने लेक्चर में किए हैं थोड़ा बहुत उनको यहाँ पर हम एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे, ताकि जब आप लोग घर में बैठ के ये प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करें तो ऐसा इशू ना आए। ठीक हो गया। अच्छा, हम यहाँ पर एक प्रोग्राम कर रहे हैं। हम ये हमने प्रोग्राम अपने लेक्चर से लिए जिसमें हम ये देखना चाह रहे हैं कि हमारे पास अगर हम मल्टीपल कंडीशंस हों तो उन्हें हम कैसे हैंडल करेंगे। ठीक हो गया। अच्छा, अब ये भी ये जो प्रोग्राम है बेसिकली इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि हमारे पास चार नंबर हैं, 1 2 3 4। हम चाहते हैं कि अगर मैं 1 या मैं 3 इनपुट करूं तो मेरे पास, because both of them are odd number, तो मेरे पास ओ डिस्प्ले हो। ठीक है, और अगर मैं 2 या 4 डिस्प्ले करूं, इनपुट करूं तो मेरे पास क्या हो, ई डिस्प्ले हो। अच्छा, अब इस, इस प्रोग्राम को सेलेक्ट करने का रीज़न ये था कि इसमें हमारे पास केस भी आ रहा है क्योंकि हमारे पास मल्टीपल कंडीशंस भी आ रही हैं, और यहाँ पर हमारे पास और लॉजिक, जो कंपाउंड लॉजिक हमने पढ़ी थी, और क्योंकि यहाँ पर हम देख रहे हैं या तो हमारे पास 1 हो तब भी वो ऑड है, और 3 है तो वो भी हमारे पास ऑड है, और फिर हम वहाँ पर 2 या 4 को भी हम देख रहे हैं। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमने इस प्रोग्राम को सेलेक्ट किया है। ठीक है, यहाँ पर हम ज़रा कोड देख लेते हैं। एक बात का आपने ख्याल रखना है, आ, आपने इनको इन्वर्टेड कोट्स में रखना है जब आप कंपैरिजन करें, बिकॉज़ यहाँ पर आप जब कंपैरिजन करते हैं तो होता ही है कि अगर आप यहाँ पर 1 लिखेंगे तो वो उसके 1 की जो सीक्वेंस वाइज 1 में एस की वैल्यू है उस पर आ जाते हैं। आ, मतलब मैं आपको कुछ ये कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर वो आके कंपैरिजन शुरू कर देता है। आ, तो अगर हमने वन करेक्टर को जो हमने इनपुट किया उसके साथ कंपैरिजन करना है तो इसको आपने क्या करना पड़ेगा, आपको इन्वर्टेड कोट्स में ही रखना पड़ेगा। सिमिलर हर एक को जिसके साथ आपने कंपैरिजन करना है। प्रोग्राम सिंपल है, यहाँ पर हम कंपैरिजन कर रहे हैं, यहाँ पर हम पहले इनपुट ले रहे हैं, वैल्यू हमारे पास ए एल में आएगी, अगर वो 1 है, ठीक है, या वो क्या है 3 है, तो इन इन बोथ केसेस हमने कहाँ पर जंप लगानी है, ऑड के लेवल पर। ऑड में हमारे पास क्या पड़ा है, हम डी एल में ज़ीरो पुट कर देंगे और जंप डिस्प्ले कर देंगे। डिस्प्ले में क्या है, move A H to, D L में ऑलरेडी वैल्यू पड़ी हुई है, जैसे इंटरप्ट 21 कॉल होगा तो हमारे पास डी एल वाली वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी। सिमिलरली अगर ये नहीं है तो हम ये देखेंगे कि क्या 2 तो नहीं है ए एल में, अगर 2 है तो हम कहाँ पर जंप लगा देंगे, ई वन में, और ई वन में डी डी एल में ई मूव हो जाएगा और हम यहाँ पर आ जाएंगे। सिमिलरली 4 के केस में भी ये होगा। अगर ना ही 1 हो, ना ही 2 हो, ना ही 3 हो, ना ही 4 हो, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जंप एंड केस पे चले जाएंगे, यानी हम अपने प्रोग्राम को टर्मिनेट कर देंगे। ठीक हो गया, हम इसे एमुलेट करते हैं।
देखते हैं कि हमारे पास क्या रिज़ल्ट आता है। ठीक हो गया। तो फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर इनपुट करता हूँ फोर, तो आप देख रहे हैं यहाँ पर आपके पास ई डिस्प्ले हो गया। ठीक हो गया। मैं दोबारा एमुलेट करता हूँ, यहाँ पर मैं रन करता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ वन, तो यहाँ पर आपके साथ ओ। तो this is how हमारे पास ये बड़ी आसानी से हम ये हम एमुलेट कर सकते हैं और प्रोग्राम कोड कर सकते हैं। ठीक हो गया। अब हम एक और प्रोग्राम देखते हैं और उसमें देखते हैं कि हम किस तरह जो हमारे पास लॉजिक है उसे हम डेवलप करेंगे और किस तरह हम काम करेंगे। ठीक। ओके स्टूडेंट, ये हमारे पास एक दूसरा प्रोग्राम है जिसमें हम WHILE Loop को हमने देखा था इम्प्लीमेंट करने के लिए। ठीक है, अब इसमें ये भी एग्जांपल हमने अपने लेक्चर से ही लिए और हम देखते हैं कि ये एग्जांपल कैसे एग्जीक्यूट हम करते हैं। ठीक है, इसमें थोड़ी सी मैं आपको दो तीन बातें बता दूँ। लेक्चर में हमने पार्ट ऑफ the programme यानी पार्शियल प्रोग्राम शो किया था, ये कंप्लीट प्रोग्राम है। तो यहाँ पर हमें एक वेरिएबल चाहिए होगा जो हमारे पास करेक्टर की काउंटिंग करे। बेसिकली थोड़ा सा मैं ऑब्जेक्टिव आपको बता दूँ कि यहाँ पर हम करेक्टर्स को इनपुट करते जाएंगे और हमारा जो प्रोग्राम होगा उन करेक्टर्स को काउंट करता जाएगा और तब तक काउंट करता जाएगा जब तक हमारे पास एंटर की प्रेस नहीं होती, यानी कैरेज रिटर्न नहीं होता। अच्छा, ये बात हो गई। अब हम यहाँ पर क्या लॉजिक कर रहे हैं हम देख लेते हैं। ये हमारे पास वेरिएबल है जो हम काउंटिंग के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, इसमें हमारे पास करेक्टर की काउंटिंग होगी। अच्छा, यहाँ पर मूव ए एच वन आपको ये बता रहा है कि हमने यूज़र से इनपुट लेना है, वो इनपुट जो होगा ए एल में जाएगा। ये हमने WHILE का एक लेबल बनाया है। WHILE Loop basically हमने आज क्लिप नंबर फोर में भी डिस्कस किया कि हमारे पास वो सबसे पहले उसका ये काम होता है कि वो कंडीशन चेक करता है। अगर वो कंडीशन ट्रू है तो वो Loop चलता रहता है और तब तक Loop चलता रहता है जब तक कंडीशन फॉल्स नहीं हो जाती। तो यहाँ पर हम कंपेयर कर रहे हैं कि क्या हमारे पास थर्टीन तो नहीं है। अगर थर्टीन है तो हम इसको ब्रेक कर देंगे, वरना हम यहाँ पर क्या करेंगे, इंक्रीमेंट कर देंगे। वी ए आर एक हमारे पास वेरिएबल है। अच्छा, और यहाँ पर इंटरप्ट ट्वेंटी वन का मतलब ये है या मकसद ये है कि हम दोबारा एक करेक्टर को इनपुट करेंगे। सही हो गया। अच्छा, अब ये हमारे पास चीज़ आ गई। अच्छा, आ, जब तक हम एंटर प्रेस नहीं करते तो हमारे पास ये Loop चलता रहेगा। ठीक है, ये जंप हम अनकंडीशनल जंप WHILE के लेवल पर लगा रहे हैं। अच्छा, यहाँ पर हमने आ, ये लाइन न्यू लाइन फीड के लिए, ठीक है, ये हमारे पास न्यू लाइन फीड आ जाएगी जब हमारे पास एंड WHILE आएगा, यानी जैसे ही कैरेज रिटर्न प्रेस होगा तो हम यहाँ पर आ जाएंगे। फिर ये हमारे पास कैरेज रिटर्न है यानी नेक्स्ट लाइन के लिए। फिर हमने बी वी ए आर की वैल्यू बी एल में डाल दी और फोर्टी एट से ऐड इसलिए किया है ताकि हम उसे डेसिमल में कन्वर्ट कर सकें। ये हमने लैब में काफ़ी दफ़ा ये चीज़ अब हमारी क्लियर हो गई है। और फिर हमने बी एल की वैल्यू डी एल में डाल दी है और हमारे पास ए एच में ऑलरेडी टू पड़ा हुआ है। जैसे ही हमारे पास इंटरप्ट ट्वेंटी वन आएगा तो हमारे पास क्या होगा, हमारे पास जो काउंटिंग है वो हमारे पास क्या हो जाएगी, जितने भी हमने करेक्टर्स इनपुट किए होंगे वो हमारे पास आ जाएंगे। हम इसको एमुलेट करके देखते हैं क्या होता है हमारे पास क्या।
ओके, ये अब हम रन कर रहे हैं इसे। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पर करेक्टर डालता हूँ A B C D E F G H, ठीक है। अब मैं यहाँ पर जैसे ही एंटर प्रेस करता हूँ तो मेरे पास जो काउंटिंग है वो एट आ गई, ठीक है। तो ये हमने वही WHILE Loop एक Loop था जो हमारे पास ये काम कर रहा था। यहाँ पर हमने इस एग्जांपल में हमने WHILE Loop को देखा कि हम WHILE Loop को कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। ओके, तो हमें इस प्रोग्राम की भी समझ आ गई है। अब हम एक लास्ट प्रोग्राम करेंगे और इस प्रोग्राम में हम बेसिकली क्या करेंगे, हम Loop हमने एक स्टेटमेंट पढ़ी है, वो काम कैसे करती है हमने वो देखना होगा। Thank you. Okay, तो ये हमने एक यहाँ पर एक प्रोग्राम लिखा है। इस प्रोग्राम का जो मकसद है वो ये है कि आ, हम Loop इंस्ट्रक्शन हमारे पास कैसे इस्तेमाल होती है हमने ये देखना है। अच्छा, बड़ा बेसिक सा एक प्रोग्राम है। हमने यहाँ पर क्या किया, हम यूज़र से एक करेक्टर लेंगे और हम उस करेक्टर को, जो भी करेक्टर होगा उसे हम एट टाइम्स हम क्या करना चाह रहे हैं, डिस्प्ले करना चाह रहे हैं। तो होगा ये कि जैसे ही हम मूव एच वन और इंटरप्ट ट्वेंटी वन करेंगे तो हमारा जो करेक्टर होगा, आपको पता है कि वो कहाँ चला जाएगा, वो ए एल में चला जाएगा। और जैसे ही हम हमारे पास सी एक्स हमारे पास बेसिकली होल्ड कर रहे हैं कि हमने कितनी टाइम्स वो डिस्प्ले करना है, और आपको पता है कि हमें करेक्टर डिस्प्ले करने के लिए हमें फंक्शन नंबर टू कॉल करना पड़ता है। तो ये सारी चीज़ें हमने यहाँ पर लिख ली हैं और हमने एक लेबल डिफ़ाइन किया है। लेबल हमारे पास Loop की जितनी भी इंस्ट्रक्शंस होंगी उसमें डिफ़ाइन करना इसलिए इम्पोर्टेंट होगा because हमारे पास जंप जो लगेगी वो हमारे पास लेबल पे लगेगी। जैसे हमने आज के लेक्चर में भी देखा था कि हमारे पास जो Loop है बेसिकली वो दो काम करता है। एक तो वो काम करता है जंप लगाता है जो डिफाइंड लेबल होता है, यानी हमारे यहाँ पर हमारे केस में इस एग्जांपल में हमारे पास जो लेबल है वो टॉप है, उस पर हम जंप लगाएंगे, और साथ ही साथ वो सी एक्स की वैल्यू को क्या कर देता है, डिक्रीमेंट भी कर देता है। तो आ, हमारे पास ए एच में भी क्या पड़ा हुआ है, टू पड़ा हुआ है हमारे पास, और हमारे पास डी एल में जो हमने ए एल में वैल्यू इंसर्ट अभी इनपुट की थी वो पड़ी हुई है। तो जैसे ही हम इंटरप्ट ट्वेंटी वन करेंगे तो हमारे पास पहली वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी और फिर हम Loop चलेगा और हम देखेंगे कि क्या वो एट टाइम्स वो वैल्यू डिस्प्ले करता है या नहीं, और ये Loop तब तक चलता रहेगा जब तक हमारे पास सी एक्स की वैल्यू ज़ीरो नहीं हो जाती। तो हम यहाँ पर ये रन करके देखते हैं। अच्छा, यहाँ पर मैंने एक करेक्टर है ए, या हम चलें ए कर लेते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर देखें ये नाइन टाइम्स आपको डिस्प्ले होता हुआ नज़र आएगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये नाइन टाइम्स इसलिए है क्योंकि जो पहला ए था वो हमने खुद इंसर्ट किया था और बाकी जो हैं वो एट एस जो हैं वो हमारे पास हुए। तो आप इसमें नेस्टिंग Loop भी कर सकते हैं। जैसे अभी मैं हम जाएंगे असाइनमेंट में तो वहाँ पर आपको ये कुछ मिलेंगी असाइनमेंट, तो उसमें आप देख सकते हैं। ओके, तो अब ज़रा हम असाइनमेंट की तरफ जाते हैं। इस वीक की जो हमारी असाइनमेंट थी वो क्या क्या हैं उनको हम देख लेते हैं, और फिर हमारे पास जो ये एक सप्लीमेंट्री क्लिप नंबर 5 है लैब वर्क का, वो हम एंड करेंगे। अच्छा, यहाँ पर हम जा रहे हैं। ओके, यहाँ पर ये एक असाइनमेंट है। इसमें आप अब जैसे हमने Loop को देखा है तो हम ये सारी चीज़ें बड़ी आसानी से ये कर सकते हैं। थोड़ी सी लॉजिक आपको ज़्यादा इस्तेमाल करनी पड़ेगी। और यहाँ पर एक और है कि write a eight six code that will read week day number and print its corresponding week day. ये बहुत आसान है, इसमें सच आपको परेशानी की ज़रूरत नहीं होगी। और फिर यहाँ पर हमारे पास दो इंटीजर्स हैं, उनके साथ हमने क्या करना है वो हम देख लेंगे। ठीक है, ये भी आसान है। तो मतलब इतनी मुश्किल असाइनमेंट्स नहीं है, आप बड़ी आसानी से कर सकती हैं। यहाँ पर आपको थोड़ी सी लॉजिक अप्लाई करनी पड़ेगी और इस तरह की लॉजिक हमने लैब में एक दफ़ा पहले भी अप्लाई की हुई है। Thank you. यहाँ पर हमारे पास जो ये क्लिप नंबर 5 है वीक फाइव, वीक 5 का, यहाँ पर Assembly Language का ख़त्म होता है। Thank you.